कामकाजी महिलाओं को स्तनपान की चुनौतियों से निपटने के लिए भिलाई में कार्यशाला का आयोजन किया गया। इसमें steel authority of India limited के कर्मचारियों को स्तनपान के प्रति जागरूक किया गया। कार्यशाला में स्त्री और शिशु रोग विशेषज्ञों द्वारा शिशु देखभाल के साथ ही स्तनपान के महत्व पर जानकारी दी जा रही है। जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय एवं अनुसंधान केंद्र के कार्यपालक निदेशक डॉक्टर रविंद्रनाथ ने बताया कि काम कामकाजी महिलाओं और को बच्चों के उचित देखभाल से अवगत कराना कार्यशाला का मकसद है।
दूध ही बच्चों को पिलाना है और कुछ नहीं पिलाना है। डॉक्टर के सलाह बिना और कुछ नहीं देना है। ये जो अगर हम फॉलो करेंगे तो ये पौष्टिक आहार से बच्चों का इन्फेक्शन थम जाएगा, उनकी ग्रोथ अच्छी सी होगी और उनका जो भी प्रॉब्लम्स है इन्फेंसी पीरियड में ये सब नहीं रहेगा। तो ये मेन इशू है। और आजकल की मॉडर्न लाइफ में चूँकि मदर बिज़ी हो जाती है या फिर वर्क कर रही है, इस कारण से कुछ कुछ लोगों का ये जो ब्रेस्ट फीडिंग संभव नहीं होता है। तो किस तरह से इसको संभव करना है एक इंस्टीट्यूशन में और क्या-क्या है इसकी अलग-अलग टेक्निक्स और इसको सुचारू रूप से कैसा लागू करना है अपने अपने इंस्टीट्यूट से, यही इस कार्यशाला का उद्देश्य है।
गौरतलब है कि भिलाई के जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय एवं अनुसंधान केंद्र को बेबी फ्रेंडली अस्पताल के तौर पर भी जाना जाता है। चार दिवसीय कार्यशाला का समापन 21 नवंबर को होगा। बेमेतरा।